9 अक्टूबर और 10 अक्टूबर का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Amrita Astro में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के सिंह राशि फल के बारे में। ये जो दो दिन हैं ये आपके लिए कैसे होने वाले हैं, जो योग बनेंगे, जो नक्षत्र होंगे, जो ग्रह राशि बदलेंगे, वो सभी मिलकर किस तरह का प्रभाव आपकी दिनचर्या में देंगे, तो सारी जानकारी विस्तार से मिलेगी। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब ग्रह नक्षत्रों की स्थिति ही पहले जानेंगे, यानी कि पंचांग जो है उसके बारे में जानेंगे। 9 अक्टूबर बुधवार का दिन है और ये शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि, नवरात्र चल रहे हैं, छठा नवरात्र है। मूल नक्षत्र रहेगा जो कि एक बहुत ही क्रूर स्वभाव का नक्षत्र होता है और नक्षत्र का प्रभाव हमारा जो डेली का राशिफल है उस पर जरूर देखने को मिलता है, जैसे योगों का देखने को मिलता है। शोभन नाम का योग बनेगा, ये एक शुभ योगों की श्रेणी में आता है। चंद्रमा धनु राशि में होंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा क्योंकि धनु राशि गुरु की राशि में है और मूल नक्षत्र में है और चंद्रमा मन के कारक भी हैं, तो सीधा सीधा प्रभाव उसका देखने को मिलता है। सूर्य कन्या राशि में हस्त नक्षत्र में है। अब इस दिन के राहु काल का समय नोट करें, क्योंकि ये वो समय है जब आपको किसी नए कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, जो रहेगा दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से एक बजकर पैंतीस मिनट तक। अब 10 अक्टूबर, तो ये जो दिन है गुरुवार का दिन और ये शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि, सातवां नवरात्र, दुर्गा सप्तमी। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र जो कि एक उग्र और क्रूर स्वभाव का नक्षत्र ही है। अतिगण नाम का योग बनेगा और चंद्रमा धनु राशि में ही विराजित हैं। सूर्य कन्या राशि में हस्त नक्षत्र में, लेकिन आज सूर्य के नक्षत्र का भी परिवर्तन है। सूर्य जो है वो दोपहर में चित्रा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे। इस दिन के राहुकाल का समय नोट करें, दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से तीन बजकर दो मिनट तक राहुकाल का समय रहेगा। अब दो दिनों में दो ग्रहों का परिवर्तन है। 9 अक्टूबर के दिन तो गुरु बृहस्पति है वो वक्री हो रहे हैं, जिसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुकी हूं, आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि सिंह राशि के लोगों के जीवन में गुरु के वक्री होने से आने वाले 119 दिन कैसे होने वाले हैं। और ये जो 10 अक्टूबर का दिन है, इस दिन बुध का राशि परिवर्तन है। बुध इस दिन शुक्र की राशि तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो अब इसका क्या प्रभाव है, चलिए पहले 9 अक्टूबर के राशिफल के बारे में जानेंगे। हेल्थ आपकी बहुत अच्छी रहेगी। हेल्थ के हिसाब से देखा जाए तो बहुत अच्छा दिन है, शानदार है, बहुत ही ज्यादा अपने आप को एनर्जेटिक आप महसूस कर सकते हैं और आपकी जो खुश मिजाजी है उसमें ये चार चांद लगाने का काम कर सकते हैं। आपका हेल्थ आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने का काम कर सकती है।
और आप ऐसी चीजों की तरफ थोड़ा सा रह सकते हैं कि जैसे अपने ऊपर आप पैसा खर्च करना चाहें, अपने फिटनेस को लेकर, अपने सौंदर्य को लेकर आप कोई आ, अपने आ, अपने अपने ऊपर खर्च करें अपने आप को फिट रखने के लिए। बहुत अधिक कल्पनाशील होना आपके लिए थोड़ा सा नुकसानदेह भी हो सकता है। जो इस राशि के कारोबारी हैं, जो बिजनेस करते हैं, उनको थोड़ा ध्यान रखना है कि अपनी प्लानिंग को थोड़ा सा गुप्त आपको रखना होगा, तभी जाकर उसमें आपको सफलता मिल सकती है। जितना अधिक अपनी प्लानिंग को गुप्त रखेंगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन जिन भी कामों को आप सोचकर निकलेंगे कि किन कार्यों को आपको पूरा करना है, आप उन कार्यों को पूरा भी कर पाएंगे। किसी काम में आप कुछ निवेश करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लें निवेश करने से पहले, क्योंकि वो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि आप पैसा लगाने जा रहे हैं, चाहे छोटा ही अमाउंट क्यों ना हो, अच्छे से जांच पड़ताल कर लेंगे तो आप बेफिक्र होकर उस पर निवेश कर सकते हैं और नुकसान से बच सकते हैं। शॉपिंग पर जा सकते हैं तो फालतू की शॉपिंग करने से बचें। कई बार होता है चीजों की जरूरत नहीं होती लेकिन खरीद लेते हैं, तो थोड़ा सा अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करके चलना है और बिना वजह के खर्चों को कंट्रोल करना है। शाम का वक्त बच्चों के साथ बीतेगा और बच्चों के साथ बैठकर आप अपने दिन का एक सबसे अच्छा समय का लुत्फ उठा पाएंगे। देखिए, चंद्रमा जब भी धनु राशि में होते हैं तो आप अपने आप को बहुत अधिक आरामदायक स्थिति में पाते हैं, बड़ा ही संतुष्ट महसूस कर पाते हैं, क्योंकि पंचम भाव के चंद्रमा होते हैं। हालांकि ये मूल नक्षत्र में गए हैं तो कहीं ना कहीं मन में एक उग्रता देखने को मिलेगी, एक भावुकता भी देखने को मिलेगी, छोटी-छोटी बातों पर झुंझलाहट आ जाना, इस तरह की चीजें देखने को मिल सकती हैं। लेकिन कुछ सुखद घटनाएं भी होंगी जो आपके दिन को बनाने का काम कर सकती हैं। आप अपने आप को इन मामलों में भाग्यशाली समझ सकते हैं बिल्कुल कि चीजें जब इस तरह से काम करें तो उनके लिए बड़ा ही आपको अपने लिए भाग्य को धन्यवाद जरूर देना चाहिए। साझेदारी में आप कोई कार्य कर रहे हैं तो वहां से फायदे के दिन दिख रहे हैं, वहां से आज आपको प्रॉफिट होने वाला है। उनके साथ थोड़ी नोकझोंक जरूर हो सकती है लेकिन प्रॉफिट होने का योग बना हुआ है। लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ आपकी अच्छी है, जीवन में बड़ा ही अच्छा आपका दिन बीतेगा, रोमांच रहेगा जीवन में, बड़े रोमानी रहने वाले हैं। और वही हाल वैवाहिक जीवन का भी है। वैवाहिक जीवन भी आज आपका काफी ज्यादा उत्तम रहेगा। परिवार में बस किसी के साथ नोकझोंक की स्थिति हो सकती है, खटपट हो सकती है, तो उसमें आपको परिवार के लोगों के साथ थोड़ा संयम से पेश आना होगा। अब बात करते हैं 10 अक्टूबर के बारे में, जो कि सातवां नवरात्र का दिन है, दुर्गा सप्तमी का दिन है। नक्षत्र बड़े ही क्रूर है और सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन भी इस दिन हो जाएगा, सूर्य चित्रा नक्षत्र में आ जाएंगे।
एक तो जो सिंह राशि के जातक हैं वो आज कई मामलों में अपने आप को किस्मत वाला भी समझ सकते हैं। कई ऐसे काम आपके जीवन में हो सकते हैं, जरूरी नहीं धन से जुड़ा हुआ ही काम हो, आपके लाइफ में, पर्सनल लाइफ में भी आपके जुड़े हुए कुछ ऐसे काम हो सकते हैं जिनकी वजह से आप अपने आप को भाग्यशाली समझेंगे। आत्मनिर्भर बनने का प्रयास कर रहे हैं, उन प्रयासों में सफलता मिलेगी। कमाई के नए सोर्सेज भी बनते हुए दिख रहे हैं कि कमाई के नए सोर्सेज भी आपके सामने होंगे। और बुजुर्गों के द्वारा अगर आपको कोई राय मिलती है तो उसको नजरअंदाज ना करें। अगर आपके बुजुर्ग आपको किसी तरह की राय देते हैं, किसी तरह की बातें वो आपके सामने पेश करते हैं, तो उनकी बातों को ध्यान से सुनें, क्योंकि उनकी बातें बड़ी काम आ सकती हैं आपकी। अगर आप अविवाहित हैं और विवाह की बातें चल रही हैं तो विवाह की बातें आपकी आगे बढ़ सकती हैं, तो वहां भी अच्छी चीजें बनती दिख रही हैं। इसके अलावा जो सिंह राशि के जातक हैं, प्रेम जीवन के लिहाज से अगर इस दिन का देखा जाए तो अपने पार्टनर के प्रति आप काफी ज्यादा समर्पित रहेंगे और हवाई कल्पनाओं में ना उड़कर यथार्थ से जुड़ेंगे। अपने पार्टनर के सामने अपनी जो बातें हैं उनको खुलकर पेश कर पाएंगे और वैवाहिक जीवन में भी इस दिन काफी ज्यादा उत्तम रिजल्ट बनते दिख रहे हैं। देखिए, सिंह राशि के जातकों के लिए जो कुछ नए कोर्स को सीखना चाहते हैं उनके लिए वो कोर्स आपकी दक्षता को बढ़ाने वाला साबित हो सकता है। तो अगर ऐसा कुछ आपके माइंड में चल रहा है तो जरूर उसके लिए ट्राई करें, जरूर उस कोर्स को देखें आप, वो आपके लिए एक फायदे का सौदा हो सकता है। अपनी पढ़ाई या अपनी ट्रेनिंग पर किया गया पैसा कभी आपके लिए जाया नहीं जाएगा। इसके, इससे आपको भविष्य में बड़े फायदे जरूर होंगे। तो अपने ऊपर खर्च कीजिए, अपने ऊपर ऐसी चीजों में खर्च कीजिए जहां आपको कुछ नया जानने को मिले, नया सीखने को मिले। अपनी स्किल्स को बढ़ाने के लिए आप काम कर सकते हैं, पैसा खर्च कर सकते हैं, क्योंकि वो आपको जरूर कहीं ना कहीं प्रॉफिट देकर जरूर जाएगा। और काम का प्रेशर थोड़ा महसूस हो सकता है, आप चाहे कितने भी थके हुए क्यों ना हो, लेकिन फिर भी आप अपने काम को पूरा करने की हर संभव कोशिश भी करने वाले हैं। तो अच्छा दिन है, आप इस दिन हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं, राम स्तुति कर सकते हैं, इस तरह के कार्य कर सकते हैं और सूर्यदेव को जल तो आपको देना ही देना है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।